नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे नए प्रोडक्ट की जो स्पेशली धान में जो भूरा तेला आता है या जिसे बी पी एच नाम से भी जाना जाता है, ब्राउन होफर जिसे हम कहते हैं, उसकी जो रोकथाम है करने के लिए बहुत ही से स्ट्रॉन्ग रूप से इसको दो कंपनियां क्रिस्टल और बायर ने मिलकर इसको बनाया है। क्रिस्टल का जो प्रोडक्ट आएगा सेम टेक्निकल आएगा, उसमें कॉलर नाम से आ रहा है, और बायर का जो प्रोडक्ट है उसकी जिसकी हम आज बात करने वाले हैं वो आ रहा है curbix Pro नाम से। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस curbix Pro में टेक्निकल कौन कौन से हैं। तो इसमें दो टेक्निकल हैं। पहला जो टेक्निकल है वह तो है इथेरीप्रोल जो दस पॉइंट सात परसेंट में आता है, और दूसरा है पायरीमेट्रोजाइन जो चालीस परसेंट में आता है। इसीलिए इसमें डबल एक्शन का ये काम करता है और ये दोनों टेक्निकल इतने स्ट्रोंग है कि इनसे जो प्रतिरोध जो है भूरे तेले का वह भी विकसित बहुत कम होता है। भूरा तेला एक ऐसा कीट है जो बहुत सारी दवाइयों से अपना प्रतिरोध डेवलप कर लेता है, जिससे क्या होता है कि वह दवा है उस पर शुरू में एक दो बार स्प्रे में काम करती है, फिर धीरे धीरे खत्म हो जाती है। पर यह जो टेक्निकल बायर ने और क्रिस्टल ने मिलकर बनाया है बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निकल है धान की फसल के लिए स्पेशल। अब हम बात करते हैं कि धान की फसल के अलावा और कौन कौन सी फसल में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो स्पेशली अगर आप इसका प्रयोग जो है वह धान में करें तो बहुत ही बेस्ट रिजल्ट है, पर अगर दूसरी में करना चाहते हैं तो मस्टर्ड में कर सकते हैं, सरसों में, दूसरी चीज़ कॉटन कपास में कर सकते हैं आप। और लगभग मेरे हिसाब से हो तो सकता है सभी फसलों में, पर सबसे बेस्ट इसका रिजल्ट है धान में। स्पेशली आप अगर धान की फसल लगा रहे हैं तो आप इसको ज़रूर एक बार स्प्रे करें भूरे तेले की जो रोकथाम है उसके लिए, क्योंकि भूरा तेला बीस से सत्तर परसेंट उत्पादन जो है किसी भी किसान भाई का धान में प्रभावित करता है। मतलब आप सोच लीजिए आधे से भी ज़्यादा उत्पादन यह एक जो कीट आता है वह प्रभावित करता है। क्यों करता है? क्योंकि यह जो तना होता है उस पर बैठता है शुरुआत में, और बैठते ही यह लगभग तीन सौ से साढ़े तीन सौ अंडे दे देता है, जिससे जो इसकी जो प्रजाति है वो एकदम से बढ़ती है और वापस ये डबल ट्रिपल मतलब होते जाते हैं। इससे क्या होता है कि जो पूरी धान की फसल है वो कुछ दिनों में ही मतलब सूख कर पीली पड़ जाती है, और जब तक किसान भाई को पता चलता है तब तक उसकी फसल में यह कीट अपनी जड़ें जमा चुका होता है। अब बात आती है इसके मोड ऑफ एक्शन की, या कैसे काम करता है ये। मोड ऑफ एक्शन की अगर हम बात करें तो यह कॉन्टैक्ट और सिस्टमिक दोनों तरह से काम करता है, और इसमें स्टमक पॉइजन का भी जो काम है वह होता है। इसका मतलब यह है कि कॉन्टैक्ट का मतलब जैसे ही यह किसी भी जीव के ऊपर जाएगा या पत्ते पे गिरेगा तो उसको हैंड टू हैंड ख़त्म कर देगा। सिस्टमिक का मतलब यह है अंतर प्रवाह या अंदर जो पौधा है उसके अंदर भी थोड़ा सा चला जाएगा और फिर जब कीट इसको आकर खाएगा तो उस टाइम पर भी कीट आराम से ख़त्म हो जाएगा। और ये स्टमक पॉइजन का काम करता है, जिससे भी ये बिल्कुल जो कीट है उसको ख़त्म कर देता है। माइटोकॉन्ड्रिया पर डायरेक्ट असर करता है ये, उससे भी ये जो कीट है वो ज़्यादा नहीं पनप पाते हैं और बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि छिड़काव कब और कैसे करना है। छिड़काव जब आपकी फसल पचास से पचपन दिन की होती है तब इसका प्रकोप ज़्यादा देखने को मिलता है, तो उस समय आप इसका स्प्रे करें। और दूसरी चीज़ इसमें ये ध्यान रखनी है कि आपको इसका स्प्रे कैसे करना है, क्योंकि ये जो भूरा तेला है या बी पी एच जो है, ये जो तना है और ज़मीन का जो पा, जो पानी जहाँ हमारा धान लगा हुआ है, तना और ज़मीन के जो बीच की जगह होती है वहाँ पर बहुत ज़्यादा लगता है। तो इसलिए आपको नीचे स्प्रे जो नेपसेक स्प्रेयर से आप करेंगे उसको नीचे की साइड रखते हुए इसका स्प्रे करना है ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सके। अब बात आती है कि इसका हमारे को डोज कितना रखना है। आपको इसका डोज एक सौ सत्तर ग्राम का जो पैक आता है वह लगभग एक एकड़ में जाएगा और पानी में अगर हम बात करें तो एक सौ सत्तर ग्राम को एक सौ अस्सी से दो सौ लीटर पानी में घोलकर आप स्प्रे कर सकते हैं। तो इससे आप एक क्लियर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक एम एल एक लीटर में डालकर आपको स्प्रे करना है। तो सोलह लीटर का पंप आता है, उसमें आप पंद्रह से अट्ठारह ग्राम के बीच या बीस ग्राम के बीच में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। इसकी स्पेशलिटी की बात करें तो ये एक तो प्रतिरोध विकसित नहीं होने देता है भूरे तेले में, और ये जो शुरुआत में ज़मीनी स्तर पर टर्माइट और ये जो कीट आते हैं उनको भी ख़त्म कर देता है। तीसरी चीज़ यह है कि इसमें जो डबल एक्शन होता है, ये एक तो जो भूरा तेला उसको तो ख़त्म कर ही रहा है, ज़मीन से जो आ रहा है टर्माइट उसको भी ख़त्म कर देगा, और ओवरऑल जो पौधे की ग्रोथ है उसको बढ़ाने का काम भी यह करेगा, क्योंकि ये एकदम से मतलब काम करता है और पंद्रह से बीस दिनों तक यह दवा है उसका असर रहता है। तो इससे बहुत ही बढ़िया चीज़ मेरे को ये देखने को लगी है, क्योंकि अभी तक जो टेक्निकल आ रहे थे धान में उनका इतने दिन तक काम करने का नहीं था, ये थोड़ा लंबे टाइम तक काम करता है। अब बात आती है इसके प्राइस की या रेट की। अभी तक जो कंपनी है उसने इसका प्राइस रिवील नहीं किया है, मतलब ये मार्केट में अभी तक नहीं आया है। दो चार दिनों के अंदर अंदर ये मार्केट में आ जाएगा और आते ही आप इसका स्प्रे कर सकेंगे। पर मेरे हिसाब से एक सौ सत्तर ग्राम जो एक एकड़ में जा रहा है वह लगभग छह सौ से सात सौ रुपये तक के बीच में मेरे हिसाब से इसकी रेट रहेगी। और इसमें कुछ उतार चढ़ाव होगा तो मैं एक कम्युनिटी पोस्ट डाल दूंगा, उसमें आप इसको देखकर खरीद सकते हैं। वैसे रेट कुछ भी हो पर इसका जो प्रोडक्ट है या टेक्निकल जो इन्होंने मिला कर दिए हैं बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देंगे। और बीस दिन तक मेरे अभी तक कोई ऐसी दवा नहीं है जो धान में काम करती हो भूरे तेले के लिए। आपको बेस्ट रिजल्ट के लिए इसका एक बार curbix Pro का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। वीडियो कोई स्पॉन्सर नहीं है, मैं जो भी प्रोडक्ट या जो नए प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च होते हैं उनको आपके सामने लाता हूँ। अगर मेरा प्रयास या वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दे ताकि हमारे को भी प्रोत्साहन मिलता रहे। अगर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।